हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम जो 2023 में हिंदी का पेपर हुआ है, उसका यहाँ पे जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं और साथ में दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को आप सभी को बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, जितने भी स्टूडेंट 2024 में बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं, वो पिछले साल के पेपरों को आप हल करके ज़रूर जाइएगा। आपके जो पिछले साल के पेपर होते हैं, उससे बोर्ड के परीक्षा में कम से कम 40 प्रतिशत तक जितने भी प्रश्न होते हैं रिपीट होते हैं। तो इसका यहाँ पे संपूर्ण आप हल जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, जो आपका 801 डी ए पेपर है, यहाँ पे जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप सभी को बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, आपको जो पेपर होगा पूर्णांक रहेगा 70 नंबर का रहेगा और जो आपको समय मिलने वाला है तीन घंटा पंद्रह मिनट का मिलेगा, आप सभी को ये पता है। इसके कुछ निर्देश है, आप निर्देश को देख लीजिएगा। ये एक प्रकार का तब रियल पेपर है जो 2023 के बोर्ड के एग्जाम में पेपर आ चुका है। इसके सभी निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा, आप सभी निर्देश को जानते होंगे। चलिए इसके सब पेपर का जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न पूछे गए उस प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है बहुविकल्पी प्रश्न, ठीक है। टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न हैं? तो 20 बहुविकल्पी प्रश्न 2024 में भी पूछा जाएगा और 2023 में 20 बहुविकल्पी प्रश्न पूछा गया था। अब देखिए पहला प्रश्न आपका क्या है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं, ठीक है। आपको जिस प्रश्न का आंसर पहले से आ रहा है उसका कमेंट बॉक्स में आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं? ऑप्शन है शुक्ल युग, दूसरा है द्विवेदी युग, तीसरा शुक्लोत्तर युग, चौथा है भारतेंदु युग। तो देखिए यहाँ पे आचार्य रामचंद्र शुक्ल है ना, यहाँ पे शुक्ल लिखा है, ये किस युग के लेखक होंगे? तो ये शुक्ल युग के ही हो गए, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दूसरा नंबर का जो प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जा चुका है कि गबन की विधा है, यानी जो गबन है कैसी विधा है? आपका ऑप्शन है नाटक है, एकांकी है, उपन्यास है या कहानी है, ठीक है। तो पहले तो आप याद रखिएगा गबन किसके द्वारा लिखा गया है, फिर इसके साथ में याद रखिएगा कि गबन किस प्रकार की विधा है। तो गबन का इस क्या है, एक प्रकार का उपन्यास है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अगले नंबर का सवाल को देखिए, तीसरा नंबर का, जितने भी प्रश्न है आपके पिछले साल का पेपर दिखा दिए, ये प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। आपके बहुत से क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपके बोर्ड के एग्जाम में पिछले साल के पेपर से डायरेक्ट पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका सवाल क्या है कि कंकाल के लेखक हैं, ऑप्शन है मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, जयशंकर प्रसाद, निराला या रामचंद्र शुक्ल। देखिए आप सभी को पता होगा कि जो कंकाल के लेखक है कौन है, जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला सवाल देखिए चौथा नंबर का, इसे तैयार कर लीजिएगा। देखिए क्या है, कलम का सिपाही कृति है, ठीक है, यानी कलम का सिपाही किसके द्वारा लिखा गया है? धर्मवीर भारती की है, या अज्ञेय की है, या जैनेन्द्र या अमृत राय की। तो देखिए यहाँ पे जो कलम का सिपाही है किसके द्वारा लिखा गया है? अमृत राय के द्वारा लिखा गया है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला सवाल देखिए पांचवा नंबर का क्या है आपका कि शुक्ल युग की समय अवधि है, यानी जो शुक्ल युग है उसकी समय अवधि कितनी है? उन्नीस सौ ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ अट्ठारह तक माना जाता है, या उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक माना जाता है, या उन्नीस सौ छत्तीस से लेकर उन्नीस सौ तिरालीस माना जाता है, या 1850 से लेकर 1900 तक माना जाता है। तो देखिए आपका शुक्ल युग हुआ, भारतेंदु युग हुआ, ये सभी जितने भी युग हुए इसको आप याद करके जाइएगा और आधुनिक काल भी याद कर लीजिएगा, ये पेपर में बहुत पूछता है, ठीक है। तो शुक्ल युग की समय अवधि क्या है? तो शुक्ल युग की जो समय अवधि मानी जाती है उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक के बीच का जो समय है शुक्ल युग की समय अवधि मानी जाती है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला छठवां नंबर का सवाल देखिए क्या है कि साकेत रचना है, ठीक है, यानी साकेत किसके द्वारा लिखा गया है? तो महा महादेवी वर्मा जी, सुमित्रा नंद पंत है, जयशंकर प्रसाद है, या मैथिली शरण गुप्त है। तो यहाँ पे याद रखिएगा जो साकेत किसके द्वारा लिखा गया है? तो मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखा गया है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए सातवां नंबर का क्या है आपका, महादेवी वर्मा कवयित्री हैं, यानी महादेवी वर्मा किसकी कवयित्री हैं? जिसे प्रग-, प्रगतिवादी युग की हैं, या द्विवेदी युग, या छायावादी युग, या प्रयोगवादी युग, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो महादेवी वर्मा है, ठीक है, ये किस प्रकार की कवित्री है तो आपको बताना है। तो महादेवी वर्मा को आप याद रखिएगा छायावादी युग के कवि हैं। तो इसका ऑप्शन देखिए छायावादी युग यहाँ पे सी वाला है ना, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर का सवाल देखिए आठवां नंबर का क्या है, यहाँ पे देखिए लिखा है गंगा लहरी, ठीक है, यानी यहाँ पे बताना है कि जो गंगा लहरी है किस प्रकार की रचना है, यानी देखिए पद पद्माकर का है, या बिहारी का है, या भूषण का है, या मतीराम की है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है गंगा लहरी, ठीक है, ये किसकी रचना है? तो गंगा लहरी जो है पद्माकर की है, किसकी है? पद्माकर। यहाँ पद्माकर देखिए क्या है, यही है ना आपका, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला सवाल नौवां देखिए आपका कि आधुनिक काल की समय सीमा कब मानी जाती है? 1919 से लेकर 1938 मानी जाती है, या 1936 से लेकर उन्नीस सौ तिरालीस, या 1918 से लेकर 1950 तक, या अठारह से लेकर अब तक, ठीक है। देखिए आधुनिक काल की जो सीमा है, ठीक है फ्रेंड्स, तो जो आधुनिक काल की जो सीमा है अठारह से लेकर जो अब तक का जो समय चल रहा है वो आधुनिक काल के अंतर्गत आता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और इसको याद रखिएगा कि उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक के जो बीच का समय है शुक्ल युग के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, दसवां नंबर देखिए।
कि महादेवी वर्मा की रचना नहीं है, यानी कि महादेवी वर्मा ने किसकी इसमें से रचना नहीं की है। ऑप्शन है निहार, सांध्या गीत, युगांतर या दीप शिखा, ठीक है। तो इसमें से बताना है कि जो महादेवी वर्मा की रचना नहीं है। तो पहले तो आपको याद होना चाहिए कि महादेवी वर्मा की रचना कौन कौन सी है। देखिए महादेवी वर्मा के द्वारा जो लिखा गया है, निहार लिखा गया है, सांध्या गीत लिखा गया है, दीप शिखा लिखा गया है, ठीक है। जबकि महादेवी वर्मा के द्वारा जो नहीं लिखा गया है वो है आपका युगांतर। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि महादेवी वर्मा के द्वारा कौन सा नहीं लिखा गया है, तो युगांतर, ठीक है। अगला सवाल देखिए ग्यारह नंबर का, हास्य रस का स्थायी भाव है। देखिए आपके पेपर में हास्य रस आया है ना, तो अब 2024 में जो पेपर होने वाला है उसमें करुण रस आएगा, जरूर आएगा ना, यही दो है ही, या हास्य रस आएगा या करुण रस। यहाँ पूछा है कि हास्य रस का अस्थायी भाव होता है, यानी अस्थायी भाव क्या होगा, रति होगा, हास होगा, निर्वेद होगा या विस्मय होगा। तो हास्य रस का जो अस्थायी भाव होता है आपका हास होता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। करुण रस का याद रखिएगा क्या होता है, शोक होता है। क्या होता है, शोक। तो करुण रस का अस्थायी भाव क्या हो जाता है, शोक हो जाता है, ठीक है। अगला सवाल देखिए बारहवां नंबर का कि पीपर पात सरिस मंडोला में उपयुक्त अलंकार, यानी आपको अलंकार बताना है कि जो पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा अलंकार है। ऑप्शन है रूपक होगा, उपमा होगा, उत्प्रेक्षा होगा या अनुप्रास होगा। पीपर पात सरिस मंडोला में जो फ्रेंड्स आपका है एक दूसरे से तुलना किया जा रहा है, तो इसमें क्या होगा आपका उपमा अलंकार होगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए आपका तेरह नंबर का सवाल क्या है आपका कि सोरठा छंद में चरण होते हैं, यानी सोरठा हो गया रोला हो गया। आपसे दो ही पूछता है, सोरठा पूछता है एक रोला पूछता है। इसमें चरण कितने होते हैं, ऑप्शन है चार होंगे, दो, तीन, एक। तो देखिए चाहे सोरठा पूछे चाहे रोला पूछे उसमें टोटल कितने चरण होते हैं, चार चरण होते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को यहाँ पे देखते हैं। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, देखिए यहाँ पे क्या है आपका अगला सवाल, चौदह नंबर का सवाल देखिए। यहाँ पे देखिए उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग पूछा है ना, कि जो उपदेश है इसमें उपसर्ग पूछा है। तो उपसर्ग का मतलब क्या होता है, उपसर्ग का मतलब होता है कि कोई भी शब्द होता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है, ठीक है। देखिए उपदेश का करेंगे तो इसमें उप प्लस देश, यानी उप प्लस देश होगा तो यहाँ पे क्या जुड़ा है, उप जुड़ा है ना। तो इसमें देखिए ऑप्शन उ दिया है, अ दिया है, उप दिया है, अंत, इसमें कौन सा सही होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है, तो सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए पंद्रह नंबर का कि प्रत्येक के भेद है, यानी प्रत्येक के टोटल कितने भेद है आपको पता होना चाहिए। तो प्रत्येक के टोटल कितने भेद हैं, तो दो भेद हैं। प्रत्येक कितने भेद हैं, दो। तो इसमें से देखिए दो कहाँ पे दिया है, तो डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला देखिए सोलहवां नंबर का क्या है कि हानि लाभ में समास है। आपको समास बताना है कि जो हानि लाभ है उसमें समास कौन सा है। ऑप्शन है द्वंद्व होगा, कर्मधारय होगा, द्विगु होगा या बहुव्रीहि। तो आप समास से एक प्रश्न आपके पेपर में हंड्रेड परसेंटेज देखने के लिए मिलेगा, तो आप इसको तैयार कर लीजिएगा कि लाभ हानि और लाभ में क्या है। तो देखिए यहाँ पे जब डैश लिखा रहता है ना हानि लाभ, तो इसमें आपका होता है द्वंद्व समास। कैसा समास होता है? द्वंद्व। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए सत्रह नंबर का सवाल क्या है कि मछली का पर्यायवाची है। आपको मछली जो है तो इसका पर्यायवाची क्या होगा? ऑप्शन है द्विज होगा, मीन होगा, रसना होगा या मूड़ होगा। तो आप सभी को पता होगा कि मछली का पर्यायवाची क्या हो सकता है। तो मछली को दूसरा नाम क्या है? तो मीन भी, मीन को भी क्या कहते हैं? मछली कहते हैं। इसका मछली का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? मीन। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? सही होगा। अगला देखिए आपका अट्ठारह नंबर का सवाल, यद्यपि में कौन सी संधि है? आपको बताना है जो यद्यपि यहाँ पे लिखा है इसमें संधि आपको बताना है। संधि से भी आपके बोर्ड के एग्जाम में एक नंबर का एकदम कंफर्म सवाल आएगा। ऑप्शन है आयादि संधि होगा, दीर्घ संधि होगा, यण संधि होगा या वृद्धि संधि होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ यद्यपि में आप याद रखिएगा कि यद्यपि में जो आपका संधि होता है यण संधि होता है। कौन सा संधि होगा? यण संधि। तो यहाँ देखिए ऑप्शन सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही होगा, ठीक है। अगला देखिए उन्नीस नंबर का सवाल क्या है आपका कि मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन रूप क्या होगा? यानी मधु जो यहाँ पे लिखा है इसका द्वितीय विभक्ति में बहुवचन रूप क्या होता है? ऑप्शन है मधुने, मधुना, मधुनी या मधुनी, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि मधु में पूछा है द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप क्या होगा, तो मधुनी होता है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मधुनी, ठीक है, ये मधुनी छो, छोटी की मात्रा होता है। तो यहाँ पे इस ऑप्शन और इस ऑप्शन को दोनों को ध्यान से देखेंगे तो इसमें देखिए क्या हो जाएगा, आपकी छोटी की मात्रा होगा, ठीक है। यहाँ पे छोटी की मात्रा, इसको ध्यान दीजिएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन क्या सही होगा, ठीक है। अगला देखिए बीसवां नंबर का क्या है आपका सवाल कि पठताम धातु का वचन एवं पुरुष आपको बताना है कि पठताम धातु का वचन और पुरुष क्या होगा। ऑप्शन होगा कि प्रथम पुरुष इसमें होगा बहुवचन होगा, प्रथम पुरुष द्विवचन होगा, प्रथम पुरुष एक वचन होगा, मध्यम पुरुष द्विवचन होगा, ठीक है। देखिए पठताम धातु का वचन एवं पुरुष जो होगा आपका प्रथम पुरुष होता है इसका और एक वचन के अंतर्गत आता है, सॉरी दोस्तों द्विवचन के अंतर्गत आता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा कि प्रथम पुरुष और द्विवचन होगा, ठीक है। यहाँ पे आपके बीस जो बहुविकल्पी प्रश्न 2023 के बोर्ड के एग्जाम में आया है सभी करा है। आप पिछले साल के पेपर, तीन साल का पेपर जरूर फ्रेंड्स आप हल करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। प्रत्येक सब्जेक्ट का, जितने भी सब्जेक्ट हैं प्रत्येक सब्जेक्ट का आप तीन साल का कम से कम पेपर हल करके चले जाइए। आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95 प्रतिशत लाने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए कि आपके जो पिछले साल के पेपर से ही आपके अगले साल जो पेपर होता है उसमें रिपीट होते रहते हैं क्वेश्चन ना, इसलिए पिछले साल के पेपर आपको जरूर पढ़ के जाना चाहिए। चलिए अब इसके लॉन्ग क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे गए सभी प्रश्नों को आप एक बार देख लीजिए और इसे आप तैयार करके जरूर जाइएगा, ठीक है। देखिए यहाँ से खंड ब स्टार्ट होता है वर्णनात्मक प्रश्न और कितने नंबर का रहेगा, छः नंबर का रहेगा। यहाँ पर क्या है कि गद्यांश पर आधारित दिए गए प्रश्नों को आपको उत्तर देना है। देखिए आपका ये आपका पूरा इस प्रकार से गद्यांश रहेगा। यहाँ पे जितने अंडरलाइन रहेगा उसका आपको क्या करना रहेगा, संदर्भ लिखना है और उसका रेखांकित अंश की क्या करना रहेगा, व्याख्या करना रहेगा। देखिए आज हम इस निर्मल शुद्ध शीतल और स्वस्थ अमृत की तलाश में हैं। तो देखिए ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा। पढ़ने के बाद देखिए प्रश्न कैसे बनता है, इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है, इसका पहले संदर्भ लिखिएगा। लिखने के बाद जो गद्यांश के रेखांकित अंश उसका भाव का स्पष्ट कीजिएगा। इसके बाद क्या लेखक के अनुसार हमारा अस्तित्व किस कारण से आज भी कायम है, ये तीनों प्रश्नों का आंसर आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। जितने भी प्रश्न पूछा गया सभी प्रश्न आपको एक बार दिखा दे रहे हैं, ठीक है। अथवा में देख लीजिए, अथवा में दिया है, इस प्रश्न को पूरा यहाँ तक पढ़िएगा। इसके अलावा देखिए इसमें भी प्रश्न रहेगा और ये भी आपका छवें नंबर का रहेगा। तो अथवा मतलब होता है कि दो प्रश्न में से आपको एक ही प्रश्न करना रहेगा, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है कि गद्यांश का संदर्भ लिखना है और रेखांकित अंश का क्या करना है, व्याख्या करना है। और यहाँ पे तीसरा प्रश्न रहेगा, व्यक्ति एक दूसरे की ओर क्या देखकर आकर्षित होते हैं, ठीक है। तो तीन प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में इसी प्रकार से गद्यांश से संबंधित पूछा जाता है। अब चलिए देख लेते हैं कि पद्यांश से संबंधित किस प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं। देखिए यहाँ पे देख लीजिए पद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर, ठीक है। अब यहाँ ये भी आपका जो रहेगा छः नंबर का रहेगा। कितने नंबर का आएगा, छः नंबर का आएगा। ये आपके पद्यांश है, यहाँ से लेके आप पूरा यहाँ पद्यांश को पढ़ लीजिएगा। देखिए थोड़ा सा बड़ा सा पद्यांश दिया है तो आप पूरे पद्यांश को पढ़िएगा, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा जिसका आंसर देना रहेगा, जिसका अंडरलाइन इस तरह रहेगा ना, उसी का आपको आंसर देना रहेगा, जितने लाइन रहेगा। ये देखिए अब यहाँ पे सवाल आप किस प्रकार से पूछे जाते हैं, तो पद्यांश का संदर्भ, देखिए संदर्भ हमेशा लिखने के लिए पूछा जाएगा, ये कन्फर्म है आपके बोर्ड के एग्जाम में। और जो रेखांकित अंश है उसकी व्याख्या करना रहेगा और उसमें से एक आध शब्द जैसे यहाँ पे मधुकर ले लिया है, इस शब्द का अर्थ लिखना के लिए पूछ लेता है, तो इसी प्रकार से तीन प्रश्न बनेगा। अब यहाँ पे अथवा दिया है, तो यहाँ पे भी आपके पद्यांश से संबंधित दो प्रश्न पूछता है, जिसमें से एक प्रश्न ही आपको करना रहता है। अगला प्रश्न देख लीजिए, इस प्रश्न को भी आप तैयार कर लीजिएगा। देखिए क्या है अगला वाला अथवा में, इसको लेके यहाँ से लेके और पूरा यहाँ तक पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद क्या करना है कि रेखांकित अंश जो है इसका आपको व्याख्या कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है सवाल में कि इसमें भी आपको क्या करना, संदर्भ लिखना रहेगा, रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहेगा, उपयुक्त पद्यांश में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है। तो जितने आपको यहाँ पे बता रहे हैं सभी को आप जरूर एक बार तैयार कर लीजिए, ठीक है। इसी में से आपके बोर्ड के पेपर में आने वाला है प्रश्न।
अब देखिए अगला सवाल क्या है, तीसरा नंबर का, ध्यान दीजिएगा कि ये आपका पाँच नंबर का रहेगा। कितने नंबर का प्रश्न पूछा गया है, पाँच नंबर का। यहाँ भी आपका गद्यांश दिया है और गद्यांश का क्या करना है, संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद, पहले उसका संदर्भ लिखिएगा, लिखने के बाद उसका हिंदी में अनुवाद कीजिएगा। ये संस्कृत का जो आपका पोर्शन होता है ना, संस्कृत से ये सवाल आपके पूछे जाते हैं, इसमें भी आपके गद्यांश और पद्यांश देते हैं संस्कृत में। अब देखिए इसको पढ़िएगा, पढ़ने के बाद यहाँ तक इसको क्या करना है आपको कि पहले संदर्भ लिखिएगा, ठीक है। संदर्भ एक याद रखेंगे, बस लेखक का नाम लिख के याद कर लीजिएगा और उसी को संदर्भ में आप लिख लीजिएगा। लिखने के बाद इसका हिंदी अनुवाद जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। हिंदी में अनुवाद आपको करना रहता है, तो इस प्रकार से हिंदी में आप अनुवाद कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपके अगला सवाल आपको दिखा देते हैं किस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया था। दूसरा सवाल देखिए यहाँ पे आप यहाँ से अकस्मात संस्कृति सदा गतिशील वर्ते, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको पढ़ना है। इसमें भी क्या करना है आपको कि संदर्भ लिखना है, संदर्भ और इसका हिंदी में अनुवाद करना है। अगला सवाल देखिए चौथा नंबर का किस प्रकार से आपके बोर्ड के पेपर में पूछा गया था। पाँच नंबर का यह भी था, ये आपके क्या थे, पद्यांश थे। अब इस पद्यांश का क्या करना था कि संदर्भ इसका भी लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। अब इस देख लीजिए कि किस प्रकार से प्रश्न पूछा गया है, इसको तैयार कर लीजिए। अथवा में दिया है कि इस, इसको तैयार कर, यानी दोनों में से किसी एक का बोर्ड के एग्जाम में आपको आंसर देना रहेगा, ठीक है। अब अगला सवाल देखिए, आपके सवाल कैसा पूछा गया था, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर देना है, ठीक है। ये तीन, तीन नंबर का है। अब देखिए यहाँ पे क ख ग इस तरह रहता है, तो जो आपके जिला में पढ़ाया जाता होगा उसको आपको पढ़ना रहता है। जैसे आप गाजीपुर के छात्र होंगे, गाजीपुर के छात्र, तो गाजीपुर में आप सभी को जो पढ़ाया जाता है वो पढ़ाया जाता है मुक्तिदूत। तो आपको क्या करना है कि इसमें से देखिए मुक्तिदूत का ही आपको आंसर देना रहेगा, ठीक है। यहाँ से सिर्फ क वाला आपको करना है और सिर्फ एक का है, जैसे दो प्रश्न है ना, पहला और दूसरा, इन दोनों में से एक का ही आंसर आपको लिखना रहेगा मुक्तिदूत से संबंधित। जैसे गांधी जी का चरित्र चित्रण आ जाएगा या मुक्तिदूत खंडकाव्य के पंचम सर्ग का कथानक अपने शब्दों में, तो ये आपकी स्कूल में पढ़ाया जाता है ना, इन दोनों में से कोई एक ही आपको करना रहेगा। इसके अलावा देखिए ख है, जिस जिला में ये पढ़ाया जाता होगा ज्योति जवाहर, ज्योति जवाहर से उसमें आपको करना रहेगा। तो सभी प्रश्न आप देख लीजिए। देखिए आपसे बहुत से प्रश्न पूछते हैं, ग है, घ है, अंग है, च, छ और ज और ज, इतने प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। लेकिन आपको जो प्रश्न हल करना रहेगा सिर्फ इन सब में से सिर्फ एक प्रश्न करना रहेगा, जो आपके जिला में पढ़ाया जाता है वही किए करना रहता है, और सभी प्रश्नों को इसमें से छोड़ देंगे। अब इसके अलावा देखिए आपके पेपर में अब कैसा प्रश्न पूछता है, यहाँ ध्यान दीजिए।
देखिए छठवां का जो क है, यहाँ से दिए गए लेखकों में से एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी प्रमुख रचना का नाम लिखना, ये पाँच नंबर का रहेगा। तो देखिए आपको तीन, ठीक है, तीन लेखक का नाम देगा जिसमें से एक का ही आपको जीवन परिचय लिखना रहेगा। जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल हुआ, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से जिसका आपको जीवन परिचय याद होगा उसको आप लिख लीजिएगा। अगला सवाल इसी प्रकार से देगा कि एक का जीवन परिचय लिखना है, मतलब कवि देगा, तीन कवि का नाम देगा, उसमें से एक का जीवन परिचय लिखना रहेगा। यह भी आपका टोटल पाँच नंबर का रहेगा। जैसे तुलसीदास, सुभद्रा कुमारी चौहान, बिहारी, तो इन तीनों में से क्या करना है, एक का ही आपको आंसर देना रहेगा और सभी प्रश्नों को छोड़ देंगे। अब अगला नंबर का जो सातवां नंबर का देखिए सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछता है, इसको तो आप याद कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंटेज आता है कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया है। श्लोक यदि लिखते हैं अच्छे से तो दो नंबर आपका कन्फर्म रहेगा, ठीक है। अब देखिए आठवां नंबर का सवाल जो आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया है कि दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में आपको देना है, टोटल चार नंबर का रहेगा। आपसे टोटल चार प्रश्न देगा, उसमें से दो ही आपको करना रहेगा, उसका आंसर किसमें देना रहेगा, संस्कृत में। जैसे देखिए पहला है, दूसरा, तीसरा, चौथा, इन चारों को पढ़ लीजिए और इस प्रश्न को तैयार कर लीजिएगा। इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिल जाएगा। आपको चार प्रश्न में से दो ही प्रश्न का आंसर संस्कृत में आपको करना रहेगा, ठीक है। जितने भी प्रश्न आप देख लीजिए और पिछले साल के पेपरों को आप तैयार करके जरूर जाइएगा, ठीक है। तीन साल के पेपर आप कम से कम तैयार कर लीजिए। तीन साल के पेपर यदि आप हल करके जाते हैं तो आपको गारंटी देते हैं कि आप नब्बे प्रतिशत तक अंक आसानी से ला सकते हैं, मगर लेकिन अच्छी प्रकार से तैयार करके जाएंगे तब, ठीक है। देखिए नौवां नंबर का है कि एक विषय पर निबंध लिखना है। हर साल आपका निबंध आता है, कितने नंबर का रहेगा, नौ नंबर का। देखिए पहला है आतंकवाद पर निबंध तैयार कर लिए, वृक्षारोपण, मेरा प्रिय कवि या नारी सशक्तिकरण, इन चारों में से कोई एक जिस पर निबंध आपको अच्छी प्रकार से आ रहा है उसी को आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहेगा और हर साल इसी में से आपके रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। तो जितने भी हिंदी में आपके पिछले साल 2023 के पेपर में पूछे गए सभी प्रश्न आपको दिखाए हैं, साथ में आपको बहुविकल्पी बीस प्रश्न जो थे उसको हल भी कराए हैं। बहुविकल्पी प्रश्नों का आप हल करके जरूर चले जाइएगा और जितने भी प्रश्न बताएं इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में रिपीट हो गए, ठीक है, और रिपीट भी होते रहते हैं। ये मत सोचिएगा कि बस इसी तरह फेक है, हमेशा रिपीट होता रहता है प्रश्न। आपके पिछले साल जो पेपर हुए रहते हैं तीन साल के अंतर्गत, उसी में से प्रश्न आपके रिपीट होके आते रहते हैं। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आपको प्रत्येक सब्जेक्ट का जो प्रीवियस ईयर जो पेपर है सभी करवाएंगे आप, ठीक है। उन पेपरों को आप अच्छी प्रकार से तैयार करके चले जाइएगा, आपको साथ में बहुविकल्पी प्रश्न कराते रहेंगे। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।